आज हम लोग एक नए सब्जेक्ट कोड के साथ आयो गया है और इससे पहले हमने इंग्लिस ओनर्स के लिए मुश्ट इंपोर्टेंट जो एक टॉपिक था फिगर ओपी स्पीच उसको हमने कंप्लिक कर लिया है जो एक्जाम में बेसिकली पूछे जाते हैं और आज हम लोग FHT-1 का स्टार्ट करने वाले हैं यह सब्जेक्ट कोड को हम लोग कंप्लिक करेंगे पूरी तरह से मैं आपका बता दूँ कि FHT-1 जो है यह बेसिकली सब्जेक्ट करते हैं अब मैं यह बात क्यों बोलता हूं सबसे अधिक बच्चे भी क्यों करते हैं तो कि FHT-1 कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट नहीं है इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट को कमाइंड करकी एक यहां पर सब्जेक्ट को बनाया गया है जिसके कारण इसमें आपको फिजिक्स के भी कोश्चन मिल लाएंगे इसमें आपको बाइलोजी के भी कोश्चन मिल लाएंगे फिलोसिभी की मिल जाएंगे, सारे जितने भी आपके सब्जेक्ट से सबको कमाइंड करकी यह हमारा सब्जेक्ट कोड बनाया गया इसलिए, क्या होता है अक्सर इसमें बच्छे एक बार नहीं, दो दो बार ती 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 बार फिल कर जाते हैं, तो मैंने पिछले एक्जाम जो ह है वीडियो आपको आपके लिए लेकर आया हूँ, यह वीडियो बेसिकली मैं इसलिए लेकर आया हूँ, जो जो बच्छे अच्छे मांक्स लाना चाहते हैं फिश्टी की लोगन में, मैं इसमें हर एक चैप्टर वाइस, पूरी जितने भी इंपोरी वीडियो देखनी है, जिन्हें भी अच्छे मांक्स लाना है वो यह पूरी वीडियो देखें ठीक है, और डेफिनेटली इसी के अंदर से पोशन पूछे जाएंगे, जो भी इंपोरेंट टॉपिक से सबको यहां पे मैं डिसकस करूँगा, और हमारे साथ जूडे रहें, अगर नहीं हैं हमारे तोपिक FST 01, जिसका नाम है विज्ञान का इधियास, यह एक चेप्टर है, ठीक है, अध्याय 1 में है, ठीक है, FST 01, विज्ञान का इधियास हमोग जाने वाल है, यह हम लोग का ब्लॉग 1 में, चेप्टर 1 यह है, हिष्ट्री आप साइंस के इसे स्टार्ट होता है, यहां स अध्यान का इधिए, अधिक है, हम से स्टार्ट之前 हम जाना राता है, तो मैं आपको थोड़ा साइ उनके से रिलेटेट, जो है, जेतने भी प्रगतिम हैं deepfoto विकास हिए हैं सभी को हमें जानना है उनसे रिलेटेटा लोगों जानना है, scientist के बारे में जानना है कुन जिसले सिवेता इसमें जिली को जानना है यहीं से बिसिक, लिए पुशे जाएंगे इस चेradas कहां से साइन्स डेवलोप करना ही इसका हुआ था तो यहां पर इगल लिए शुरूर ही तो हो जायगा वह हमारा एंसन उजिप्त था। इसे आज हमएं मिस्र के नाम से भिलामिका है जो है साइन्स का मदलब यानि कि विज्ञान का जो विकास होना, इस्टार्ट कहां से हुआ था, कौन से जगा से हुआ था, कौन से देश से अगर दे गिया तो वहां पर आपको बेसिकली लिखना है, मेसर से, ठीक है, प्राशी मेसर से, अगर पूछ दे कि को, वहां किसी एक पर्टिकुलर देश के बारे में देदे और कितने स्विस से इस्टार्ट हुआ था, तो आपको यहां के तीन हजार से बारासो इसा पुरू, यह देना है, ठीक है, अगर पुछ दे कौन सी सब्धेता, ठीक है, विज्ञान का इतिहास की सब्धेता से जुड़ा हुआ है, त ईवलोचने की देवलॉटमेंट अफ साइंस, किस कंट्री के लोगों का सबसे ज़्याद यूग आप है। या पिकिस कंट्री के लोग सबसे पहले आगे बढ़कर आए विज्ञान के विकास में, जिन्हों ने विज्यान के विकास की पहली नीव को रखा, तो अगर किसी द कि बिग्यांद के वीकास् में ने बहुत ज्यदा है पुनाम दिया, अब देखिया, आप आते हां वह टोपिक पे कि विजएान का विखास सताप्धी से कर दो दो कि हमारा हुजाएगागा 20 zaman cute बैसवी satावधी तू है 20 bustear sitaabdi को बेसीक की देखिया, सबसे ज्यादा डेवलोप्मेंट वाले चीज खोजे गए थे या फिर साइंस से रिलेटेड वो थी हमारी अनुवांसिकी के बारे मैं आपको बता दूँ देखी मैं यहां पे कुछ टॉपिक्स इंपोर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बता हुआ उससे रिलेटेड को भी कर कि यह मैंडल जो थे इन्होंने जेनेक्टिक्स का खोच किया था अब अगला है हमारा कि 20 सताब्दी में ही यह और चीज का विकास हुआ था सबसे पहला अनुवांसिक का ठीक है अनुवांसिकी का और बहुतिकी का ठीक है फिजिक्स का भी विकास होना यही से श्टार्ट कुछे कौन से सताब्दी से विज्ञान का विकास प्रारम हुआ या फिर कौन से सताब्दी में हमानसिकी का विकास हुआ या फिर कौन सी सताब्दी से भोतिकी का विकास होना प्रारम हुआ तो आप वहां पेंसर 20 सताब्दी लिख सकते हैं ठीक है यह हमारा एक पुछाता ह वो बिसिकली हमारा Second World War के बाद से हुआ था Second World War अगर देखे यहां पर मैंने Important Topics में लिख दिया है Second World War ठीक है Second World War से related यह भी कोश्चन आ सकता है कि साइंस का विकास किस विस वयूद के बाद से होना इस्टार्ट कुश्चन यह बनता है और हो सकता है कि अगर दूसरा विस वयूद के बारे में यहां पर बोला गया है तो पहला विस वयूद के बारे में पूछ सकता है तो अगर पहला विस वयूद के बारे में पूछे तो मैं आपको यहां पर लिख दिता हूँ इन्मेंसम सी स्टार्ट फेलों के खोल बना है ये हमारा दुस्रा विसूट के बार वादवा, जो था उने सो उने सो उने सो कहताजिस के, आप अच्छे तरिके से याद रखें, अगला है, साइंस किस साइंस जो rica है ये किस भासाả से लियां गया है ये भी कोर्शन आ सकता है तो साइंस reviewing सब सब साइंदिया से लिया है तो इसे लिप लगा लगा है सब्सक्रानी भशाओ किस अनेकशन कुशन आता है कि बेघ्यानीक पधिति की निव ही संसे quan रहता है यह आरस्तू बिधाना को बढ़े तो तो ऑफर ओल यह एक बहुती विच्छाथ और बहुती प्रख्याथ यू है यह हमारे साइंटिस्ट थे ठीक है अगर ऐसा है कि देखिए आरस्टू के जो गुरू थे इंका दाम था प्लेटो यहां पे मैं लिए लिए ठीक है तो प्लेटो और आरस्टू दोनों ने साथ मिलकर जो है सबसे पह प्लेटो और आरस्टू ने मिलकर प्राक्रितिक दर्शन का मिशलेशन दिया लेकिन अगर कोशन पोशा जाए कि वेग्यानिक प्रदितिक की निव किस ने रखी तो इसका एंसर हो जाएगा आरस्टू ठीक है अब चलिए अगली कोशन पर जाए है तो दिखिए चार सुनिन सबसे पहले जो है यह मौडल प्रस्टू किया गया कि सूरी जो होता है ठीक है सूरी जो होता है वो सभी सभी ग्रह जो होते हैं वो सूरी के चारों और परिकर्मा करते हैं और सूरी जो होता है उस सूरमंडल का बीच का एक तारह है जिसके चारों और सभी ग्रह परिकर्मा क स्वारमंदल के मुत्या होता है या पिस स्वारमंदल का कैंडक कैंड़ित तारआ है वो सुरी है । ऐसे हो साभी गर्ष स्थरों चक्र लगाते हैं। टो परहले यह मननेता थी कि प्रथ्वी के चारों तो चक्र लघाता है। टीक है। गेलोल्यों artifact किito maya सि type 對 BC Germany गेलोय required by Münan çelпа जोने एक किया this week से पाल सि किया मेर मुख मेरे शाध मेरे ste Kub पर्ति यह बात चल जा रहा था, एगेंश में चल जा रहा था। उसके पर उन्हें काफी जो है अलुषनाएं भी जिलने पड़ी। लेकिन फाइनली जो है उनका ये मॉडल जो है सक्सेस रहा है और हमें चाहिए जानकाली मिल गई कि सुर्मंडल का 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 सुर्मं द्राटी दूरूप में वैज्ञानी क्रांती की चुरवा थी. Wulty क्रांती की अर्थ लीजानी की बादन Óटी की स्गया हुआ रहा, तो ये लोगों से पत्द सब्रसु की हो nya आपE लगया, दो नो कीलेड़ों, था ओंति presenting में गराय। तो ये क्रांती लाने में सबसे बड़ा उतान किसका था तो ये कॉपर निकस का था अब चलिए अगला कुशन की सबते हैं हम लोग तो देखिए गेलेलियो के बारे में अगर बताएं तो गेलेलियो में ये चीज प्रूब किया था ठीक है कि मैंने जो गोला कि स्वर्मंडर के चालों सबिग्रा चक्र लगाते हैं लेकिंग कॉपर निकस में इसी सिधान से रिलेटेट एक ठोरी दी जिसके अनुसार शुर्की चारों और सबिग्रा चक्र लगाते हैं और गेलेलियों ने उसे अपने एक सुख्शम दर्सी के दोआरा इस सीध भी किया था ठीक है तो कॉपर निकस भी यहां पे यहां जो जाएगा कॉपर निकस जो थे इनका बहुत बड़ा जोगता था अब चेते अब जोगते हैं देखिए न्यूटन के द्वारा एक बहुत ही प्रसरीट भूक है जिसको लिखा गया था इसका नाम है तो उसमें से एक option ये भी दे दिया था, ठीक है, philosophy, naturalist, principia, mathematical, ठीक है, तो ये answer हो जाए गए, इस question repeat होने के भी चांसे से हैं, अगला है, ये Newton में इस book को लिखा था, तो ये 1687 issue में इसको लिखा गया था, ठीक है, ये overall थी हमारी विज्ञान का इतियास, जो हमारा पहला blog था, FHT 01 का उसके questions और उसके important topics, आप basically इसमें जो है important topics इसके बारे में मैंने बताया है, जैसे कि मैंने बताया आप, देखे, गयलियों के बारे में तो यहां पे मैंने ये mention नहीं किया हुआ है, लेकिन गयलियों के बारे में भी आप पढ़ जो ठीक है, उनके दौरा बनाया गया सबसे पहला दौरदस्ती उनके दौरा बनाया गया था, और उन्हाने कई सिद्धांत भी दिये थे, तो गयलियों से रिलेक्टे कोश्चन आप सब पूछे जाते हैं, लेकिन अगर जैसे कोपर निकस का आजाए कोश्चन, कोपर निकस तो गयलियों में आप लोग कंशूज सब्सक्राइब के बारे में अरस्तू, प्लेटो, ठीक है, अनुवान सिकी, में सापोटा निया, तो ये सारे टोपिक्स को आप लोग इससे इतने भी कोश्चन बनते हैं, आप लोग रेक सकते हैं, बाकी, और मैंने आपको एक आईडिया दे दिया कि चैप्टर वन में कौन करने की हैं, तो सबस्ट्राइब कर लें, बाकी आपको बुक्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और अगर आप लोग नॉट्स पर्चेस करना चाहते हैं, तो हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, थेंक्यू, मिलते हैं अगले वीडियों के,